यस प्रकार समय बेति थुदे गयो, एक समय उतरा माता को गर्व बाता, एक बालक को जन्म भयो, तत्पता सम्पुर्ण नगर का वाशिहरू देखी लेरा महराज युदिष्टिर, अर्जुन, भीम, नकुल, शहदेव, सम्पुर्ण प्रसन्न हुनु भयो, रहेता युदिष सिर्जी महराज ले, नामकरण सम्षकार, गर्न गल्लागी, ब्रामण हरलाई, बोलावनों भयो, रति बालक को नाम रयो, विष्णु राथ, विष्णु राथ किन भने, भाग्वान विष्णु श्वयम गर्व मा गयेर, दर्शन दिन भये को थियो, संख चक्र गधा, पद मा धारन गरेर, एक अंगुष्टी, बुड़ी अवलाको, बराबर मा प्रभेश गरेर, दि ब्रशन दिन भये को थियो, उने भगवान विष्णु के, शुरूप मा, ति बालक लाई बचावनों भयो, भगवान क्रिष्ण ले, तिसे कारण ले, उनको नाम विष्णु दिन भयो, ति बालक लाई जस्चे जसले बोक्त थियो, उसे उसे को मुख मा ति बालक ले च्टल परेरा हेरी रहन थे, अब हेर थे के शन पसाड़ी ओर रोधन गरना लागदा थे, रुना लागदा थे, अब यस्तो लागदे थियो कि बालक ले कसे को प्रतिक्ष्या गर कशाई लाई खोश देशा, तिस तो अनुभाव भुदै थियो, शवाई ले बोक्ति कशाई शांगा मान दाई न थिये, जब के दिन पसाद भगवान को हाथ मा यानि काख मा गये ति बालक मुश्कुरावन लागे, रुना तिसे बिला देखी इबालक ले, शवाई को अन् चाप संग प्रसन्न भय भने पसी, उनको नाम रयो परिक्षित, उने विश्णु रात को नाम रयो और को नाम परिक्षित, परिक्षित को जोतीश, जोतीश लाई बुलाए रा त्यहां भविश्य वाड़ी पनी, गरायो भविश्य हेर्दा हेर्दै, खुब बड़ा प्रस सम्षनिय कुरा युदुष्टिर्जी महाराज ले शवयले सुन्नों भयो र खुशी मनले प्रसन्न मनले सुन्दै जानों भयो त्यो ती जो तीश गुरुले भन्न लागनों भयो इबालक अत्यंत बुद्धिशाली यानी युदुष्टिर को सम्मान धर्मात्मी हुन्चन भीम को सम्मान बल्चाली हुन्चन अर्जुन को सम्मान बुद्धिमानी हुन्चन तीशी गरी नकुल्र सहदेव को सम्मान ज्यानी हुन्चन यस्तो शोभाव का यो बालक हुन्चन तिसी गरी शमुंद्र को सम्मान गंभीर हुनेश, सिंग को सम्मान पराक्रमी हुनेश, धर्म का लागी हर समय हर विरा रक्ष्या गर्नी हुनेश, रहु निर अपरादी बेक्तिलाई शदे वसाईता दिनेश, एक दम प्रसन्न चित्ता को रहनेश, रहु भक्ती भाव को हुनेश, किना भने एक अंश यो बालक भगवान को शुरूप हुँ, तेसे कारण अंतिम्मा दुख लाग दो कुराईयो छ, राज्य को संचालन पनी राम्रो गर्शन जव यो बालक लिक राज्य भार समालन थालचन तव, हरे एक ठाउबट ब्रिद्धी हुना लाख्ष, राम्रो हुना लाख्ष, प्रसन्न हुन्च, सबै तिरा बाट, प्रजाहरुपनी हर्श उलास हुन्चन, अंतिम्मा गैर, समीक रिशी स्रिंगी को स्राप द्वारा यो बालक को तक्षेक नाग बाट डशेर, साद दिन भित्रमा मृत्त हुनी स्राप लाख्ष, यती सुन्ने बितिके उन्हेर लाई, सबै लाई, जटका पर न थालियो, अरे, ब्रामर को मुख बाट इस्तो कुरा सुनी सके पची, युदिश्टिर्जी महराज अत्तिन्त भयवित हुनों भयो, अताली न थालनों भयो, रा स्वत्ना लागनों भयो, अहो, ही भगवान, अब किये गार ने, इसको उपाय के छा, इस्तो भय पची, केई ने केई तो उपाय हो लानी, मेरो पुत्रले यो अवस्तामा यो गतीमा परेपजी के सद्गती पाऊश, मुक्ती पाऊश, के त्यो अंतिम अवस्तामा भगवती चिंतन गरना पाऊश, उसलाइक कसले मार्ग दर्शन देखावला, कसले गरावला, रह, एता ती कुले भन्न हुन्छा कि यी राजा परिक्षित भैर तिती स्राब परिशके पसाद स्वयम साक्षात भगवान के अंग्ष रूपी श्री शुकदेर जीको मुखार विंदवाट भगवत चर्चा सुने रे उसको मुक्षक गती प्राप्त हुन्छा जोगदा तक्षक नागले अगतिमा राजा परिक्षित परे सुन्दा भगवत शप्त हबिदिले संसार पारी तरे तेसे लिए भगवत शप्त हबिदिले संसार पारी तरे तेसे लिए भगवत सज्जन कथा सुनेर अगतिमा परेका परिक्षित लेता मुक्षक गती प्राप्त गर्दसन्द भने देखी हामी यसकलिकाल का मनुष्य भईर हामी त्यों अवस्तमा न परीकन मुक्षेक गती लाई प्राप्त गर्न सक्चो हामी कती अहो भाग्य हों हामी कती भाग्य शाली हों तेसे कारण यहां बालक को भविष्य वाडी गरे रो ब्रामर हेरू लाई दान दछिना दी एर शवाई ब्रामडेरो आप आपनो मार्ग प्रस्तान गरनो भयो एता राजा ले राजशुय यग्य गरने यानी तीन अश्चोमेत यग्य गरने धाराना राखनो भयो गरने बिचार राखनो भयो अब त्यसको लागी धन तछाई ना आप शवाई राजा संग तीन अश्चोमेत यग्य गरने धन पूर्ण रोपले छाई ना अब किये गर्ने भंदा गाडधन होंच जुन गाडधन धिरेई समय मा जमिन मुनी छोड़ेको गाड़े रज छोड़ेको धन लाई त्यहाँ बट निकाले र त्याई पवित्र धन ले वहाले त्यों आपनु इच्छालाई आपनु संकल्पलाई पूर्ण गर्न होंच जुन राजा मरूत को यग्यमा प्राप्त भयेको त्यों धन थे ब्रामण हेरोली बोक्न नसके राखेको धन छोड़े रहीने को धन त्यों तेई धन लियाए राजा परिक्षित को त्यों सुचना सुनी सके पसाद उसको लागी पनी राम्रो होस भन्ने चाहाना र आपनु लागी नगर देश बासी हरू तेश मापनी संपूर्ण पराड़ी हरको हीद का लागी तेती मात्री है न जुन कुरुख्छेत्र माववि को त्यों युद्ध भूमीमा रण भूमिमा मृत्तु भवे का अकाल मृत्थुभवे का प्रेत्यो नीमापरे का बैक्तिक मुक्ति का लागी यति कारिय संपन्न गरणु भयो रो त्यों करी cuzér गरी सके पसाद संपुर्ण है कि तेज्वा क esperando प्रेती हिपकर परेगा धिर्डिम पनी सिलाई प्राप्त गर्ई गरे रायत विव्दिरमाराज परी पJ закры simplemente की से पृत depressed खुने वाला चो कि... खुन्चा हे दाजू, हे दाजू, आपत पर्यो, बिपत पर्यो, यो अवस्ता भयो की, अब के भन्ने मा बोलना सकी रहेगो शुईना, मेरो कंठ, कंठ चे भने अबरुद्ध भई रहेगो श, आज त्यो अवस्ता त्यो गती मा पुगेगो शुमाज, के भयो बाबू, कते ति मिलाई कसे ले, अपमान पो करेगी, त्यो इस्तान मा जहां ति मिलाई कसे ले, कुवाच्य पर बोले की, के भयो, इस प्रकार बिबित प्रस्ण गरे पछी, आज हामरो प्रभु, द्वारा कधिश, स्वधाम जानो भयो, आमिलाई छोडेर जानो भयो, अब वहां फरकेरा आउनो होन्न, वहाले ये संसार लाई छोडेर जानो भयो भनेर, भंदै रुदै, भंदै रुदै गर्न लागे, रह, यदु पमशी हेरुपनी सभई, नास भ मात्रै बचे का छन, अरुकोई रहे नन, रभगवान प्रभु, क्रिश्ण ले मलाई आपनी पत्नी हेरु, तिमीले रक्ष्या गर्नो है भनेर, भने का थी, तो पत्नी हेरुको रक्ष्या पनी गर्न सकी नमाईले, आदि बासी हेरुले पत्नी पनी, म बट चोरेर, यानी हर घाया, म हरनगररर, ले र गये, महार खाये, मलाहे हराही दिए, क्रिश्ण विना को तागत के तागत।, मि मेरो जियान मात्र यांचा, मिरो सरीर मात्र यांचा, मिरो प्राण टऊनेले ले र गये। अब गेई पनी बागी जई न मेरो हर समय मा मेरो क्रिष्ण गाड़ी आओ थे हर समय मा मला सायता दिन थे हर बेला आजमा समझीन चुहेद आजू हमिलाई दुख पर्दा सुख पर्दा हरेग बिला मा उनेले साथ दिये का थे हर समय मा उनेको छत्रचाय मा हमि बसे का थे हूँ अब हम्रों साथ मा कोही रहे न रह एती भनेर योकुरा सुनी सके पसाद युदिष्टिर्जी महराज भीम अर्जुन कुल्चहदेव पांचाली द्रौपती माता पनी विकल भैर रुन करवन लागे एता कुंती माताले जब योकुरा सुन्नु भैयो तो छेड आपनो आसनलाई कि त्यहां आसन ग्रहन गरेर वहाले शमादिष्ट हुनु भैयो रभगवान में लीन हुनु भैयो आपनो प्रालांत्य गर्णु भैयो बोला आनंदकंद भगवाने को रहे येता पाच पांडव हिरुपनी कैलास तरफ हिमाले तरफ प्रस्तान गरे रत्यहां बाट शुर्ग तरफ गए तत पसाद येता राजा परिक्षित ले राज्य समाल न थाले राजा परिक्षित आज राज्य को भार संपुर्ण कारिय भार उनेली समाल थे गरदा गरदेई शम्पुर्ण राज्य का राजा हरोलाई पनी जितेर विजे प्राप्त गरेर राशन हुद्येर दिक theta गर्देई गर्देई जादा जादै मार्गमा दोई प्राणी लाई देहे एक प्रिथ्वी रूपी गोव माता अरका बचडा विशव लाई त्याहा त्यों अवस्ता लाई देखे रा उनी भा विभोर भै अरे इस तो पीडा इस तो दयन्य अवस्ता पसले गरायो नजीके गए रश्वदे र ती धर्मराज गोव प्रिशव को तीन पाव थिये न किवल एक चरण मात्र थियो एता गोव माता लाई पनी एक कालो मशानले अपमान गर देए कुर्तै पिर्तै लचारदै पचारदै ल्याई रहे को थियो तो द्रिशेलाई देखन नसके नन राजा परिश्चित ले भर्ना लागे अरे मुर्खा तक्को होश तो अपमान गर देशस गोव माता लाई रह तो पनी मेरो इस्तान मा आई रह तो पनी मबीर एक धर्म राजा को सामुन्नी तब त्यों कालो मशान कल योग थियो कलिकाल त्यों अवस्ता लाई देखे रा सज्जन ब्रेंद कल योग लाई तेती बेलाई राजा परिश्चित ले बद गर्न लागनों भयो रत्यों समय तो कल योग परिश्चिक को चरण मा सरण पर्यों रा छेमा माग्यों हे महावीर राजा मलाय शरी बद न गर्नों होश किन भने मवट पने धेरे कुराको फाइदाश मलाय शरी न मार्न होश राजा परिश्चित भन्नों होँच तिमी बट किये फाइदाश आखिरी तिमी कल योग हो अन्याय अत्य चार जुन योग माँचे तिमरो बास होँच तिमरो प्रभाप को कारणले मनुष्यरु बुद्धी हीन मती हीन होँच तिमरो कारणले तेई भाइर जुट्टा अधर्मी हुँच तिमी मां केही खुबी चैन केही गुण चैन रती मिले ठुलो अपरात पनी गरेका चो मने पसी कल योग ले भने यत्फलम नास्तित पशान योगेन शमाधिना तत्फलम लभति शम्य कलो केशव केतना जुन जी सत्ति युगमा द्वापर युगमा त्रेता युगमा येति सजीले फल प्राप्ति हुदेन जुन मेरो युगमा प्राप्त हुँछ केवल हरे नाम को आस्त्रेले मात्री भगवान को केवल नाम ले मात्री ठुला ठुला योगी जन हिरेले हजारों हजार बर्स संबन पनी तपश्या गर्दा पनी भगवान प्राप्त गर्न कठीन हुँद्यों भने मेरो युगमा केवल एक भगवान नाम ले मात्री किना भनी कली यूग के बलनाम धारा कली यूग मा के बलनाम को मा त्रे आधार रही कुष्ण शुमीर नर उतर रही पारा कली यूग के बलनाम धा सुमीर शुमीर नर उतर रही पारा कली यूग के बलनाम धारा कली यूग के बलनाम धारा सुमीर शुमीर नर उतर रही पारा सुमीर सुमीर नार उत्रेह बार विश्तारे विश्तारे योग हवशागर बटा पार पावने कीवल भगवान को नाम हो यो कल यूग मा तेसे ले नाम संक्रितन को आश्रेली नुपर्दस कलिकाल मा भनेगो केवल भगवान कृष्ण भगवान स्री राम स्रीहरी को नाम लेनी संसार को भवशागर बटा मुक्ती हुन्छा और अब कल यूग लेत यूग कुरा बतायर राजा परिक्षित ले प्रसन्नत पार्यों अब बसने इस्तान ले बसने इस्तान चे कहां प्राप्तगर ने ता राजा परिक्षीत ले इस्तान दिनो भयो कुन कुन इस्तान भंदा जहां मदीडा पान हुँच जहां बेश्या ब्रिद्धी हुँच जहां काट मार हुँच जहां जुआता शिखेलींच तेस्तो तेस्तो ग्रिनित इस्तान माचे उसलाई बास दिनो भयो रध्यो घ्रिणित इस्तान मा अजैपनी बेगतिले चाहानार आसकती पन गरेर त्यहां फरकी फरकी जानच भने त्यहां कलीको बास हुँँच तो बेगतिको बुद्धि भ्रष्ठ हुँच तेस बेगतिको श्त्रीहिन हुँच तेस ता बेगतिलाई कैले पनी घरमा पनी जानती हुँदैना तो बेगतिको बुद्धी मती सदे खराब हुँच उसलिए कईले परिवार लाइबनी सुख दीना सकते ना आफुपनी सुखी हुँच जान दैना यो कलीको प्रभाव हुँच तेसे लिए यो चीज बाटा ताडा हुँच पर्षण अले जो जो बेगत थी हे रू युक यसता खराब संगत मा लागे का हुँचन प्रत्यको घर्मा हे रनोस काही सांती मिल देनकाही सांती छेइनो भलाई सानो जुप्रो घरमा बसेको बिक्तिकिन नहोश तरत्याश्मा भगवान को भजन कीर्तन नित्य बिहान बेलुकेई पुजा आजा तो घरमा आफई सांती प्राप्त चा लक्ष्मिक बास्च भग्मान ले कईले पनी ठुलो सानू धन संपती गरीब धनी हेर्न हो नम प्रभुले हेर्नी भने को कीवल उसको भाब लाई हो उसको भाब कस्तो शो उले गलतकारी अगर्दाशा दुसीत बनावदाशा ठुला ठु मा पनी ठुला ठुला भवन देखता के रिवायर बट आहा कती सुन्दर कती रामरु आहा इधर आजती सुख कसला होला रवने उंच तर तिनेर लाई जती दुख कसला बनी हो देना यो मन मा बेच्वाइन असांती भलाई सज्जन्वरेन सदेवरी यूटा कुरा ध्यान रा असलाई भयवित भई रंचा डर भई रंचा माथी वस्ने वेक्ती कि ठेगां त्यो माथी वड़ा कईले टुटेरा फुटेरा भाचियेरा जरींचा तुंगो हो देना तर भूमी मा बशेको छबने आहा त्यो जस्तो आनंद केई हो देना प्रेमले भनो राधे राधे munition तल चीर जुकाऊना जानुपश ? हम titled माथी उकाल चर्डा खेरिबने हामी चीर माथी गर सुम्न हामीला स्वास फिर न गारा हुंच्छ तर अर्याल जर्दा खोत्रुख plead क्खोत्रुख 害मि तल सजीले जर्शोम्ए वने तल्लो पध जुन मिठु गर्षा नि माथी गईरो बोज हुँँछ त्यहां वाट उमकीनगारो शानु भाइर बाचो जुन सानु को इस्तर मा आनंद चा ते आनंद मा शुखा चा बोला आनंद कंद भगवान को गलत जगामा न जाओं गलत इस्तान मा न जाओं जहां कलीले बास गरेको हुँँछ अब यो इस्तान तो एकदम दुशित इस्तान भयो प्रभू अली राम्र इस्तान मला आई प्रधान गरी बक्षुष भने पची अन्तिम्मा राजा परिक्षितले जाओं गईरा ते शुवे शुन मा वाश तो शुन पनी शोर्णा पनी कश्तू हालको शोर्णा मा जहां ठगी कि गरे लाये को हुँचा अरका को शोर्णा भनेको यती बुजनोस धन्संपती धन्संपती लगाये को पोएलो शुन मात्रे हुई न धातुमा मात्रे पढ़दाई नत्यों अन्य कसे इको इस्तान बाट यानि कसेला इक रुआए रह खगे रह कसे इको चौरी गरे रह को से लाग अपमान गरी रहा वसे संग चीने रहा यानी खोसे रहा लाई को सब्सक्राइब